हौसले बुलंद हों तो कुछ भी करना नामुमकिन नहीं होता है। ये साबित किया है ITBP और BSF की भारतीय Para Athlete टीम ने। ITBP और आदित्य मेहता फाउंडेशन की तरफ से Infinity Ride का आयोजन किया गया, जो 16 अगस्त से 23 अगस्त तक उत्तराखंड के औली में हुई और इसका समापन जोशीमठ के ITBP कैंप में किया गया। समापन के मौके पर ITBP औली के डीआईजी गंभीर सिंह और कमांडेंट विक्रांत थपलियाल ने सभी साइकिल सवारों का स्वागत किया और फूलमाला पहनाकर प्रतिभागियों का हौसला बढ़ाया। इस रेस में ITBP, BSF के दिव्यांग जवानों ने हिस्सा लिया। ये पैरा साइकिलिंग रेस देहरादून से शुरू होकर भारत चीन सीमा स्थित माणा पास पर खत्म हुई। इस रेस को 15 पैरा साइकिलर और 25 सक्षम साइकिल सवारों ने पूरा किया। इस साइकिल सवारों ने 406 किलोमीटर की दूरी साइकिल से 8 दिनों में पूरी की, लेकिन लगातार बिगड़ते मौसम और बंद होते हाईवे प्रतिभागियों के लिए बड़ी चुनौती साबित होते रहे। बावजूद इसके प्रतिभागियों ने अपनी सूझबूझ के साथ इस रेस को पूरा किया। साइकिलिंग ग्रुप के सदस्य और फाउंडेशन के संस्थापक का कहना है कि पैरा साइकिलिंग टीम रेस में बाकी प्रतिभागियों से हमेशा आगे रही है।
से माना पास मतलब 16 तारीख को हम लोग निकले थे और तेईस को आज फ्लैग इन किया था, बाईस तक हम लोगों ने राइड ख़त्म करी। ये एबल बॉडी से पूरी हमारी पैरासाइक्लिंग टीम काफ़ी आगे रहती थी, एक एक घंटा पहले पहुंच जाती थी। इंडियन पैरासाइक्लिंग टीम है और ये मेन चीज़ तो इससे पहले से लास्ट फाइव इयर्स से हम लोग ये राइड कर रहे हैं। It's a fund raising ride for the para athletes. उनके स्पेशलाइज इक्विपमेंट्स है, कस्टमाइज व्हील चेयर्स है, कस्टमाइज आर्टिफिशियल लिम्स है उनके लिए। ये राइड का मेन हमारा ये साल का सबसे बड़ा मेन चीज़ जो चीज़ थी, हम लोग पैरा स्पोर्ट्स एकेडमी और para sports rehab centre Asia का पहला कर रहे हैं, जिसमें।
वहीं इस बारे में ITBP कमांडेंट का कहना है कि सेना में रहते हुए जवानों के अंग भंग होने की संभावना रहती है, जिसके बाद अगर उनको मुख्य धारा से न जोड़ा जाए तो उनका मनोबल टूटता है। इस रेस के जरिए Para Athlete को मुख्य धारा से जोड़ने और मनोबल बढ़ाने में मदद मिलेगी।
ये रेस 406 किलोमीटर का था, जो कि देहरादून से माना पास तक था। आपको मालूम है कि जितने भी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, इनमें अंग भंग होने की संभावना ऑपरेशनल कमिटमेंट के कारण बहुत ज़्यादा होती है। और एक एबल बॉडीड आदमी जब अगर उसको कोई इस तरह का अंग भंग हो जाए तो उसके बाद उसको साइकोलॉजिकली संभालना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। और ये आदित्य बिरला, आदित्य मेहता फाउंडेशन है जिसने इस प्रकार का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट सिस्टम तैयार किया है, जिसमें कि स्पोर्ट्स के माध्यम से इन लोगों को वापस मुख्य धारा में लाया जाता है और उनको ये एहसास कराया जाता है कि वो इस समाज के एक महत्वपूर्ण पार्ट हैं।
ये राइड दरअसल एक फंड रेजिंग साइकिलिंग इवेंट है। इससे जमा की गई धनराशि को 2022 में मस्कट में होने वाले पैरा ओलंपिक गेम्स में हिस्सा लेने वाले भारतीय पैरा एथलीट्स की ट्रेनिंग के लिए दी जाएगी। साथ ही भविष्य में भी ऐसे कई इवेंट कराने की योजना है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Chamoli से पूरन सिंह की रिपोर्ट।